हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ई-रुपी प्लेटफॉर्म के बारे में। जी हां, ई-रुपी प्लेटफॉर्म है क्या, क्या इसके फ़ायदे हैं, किस तरीके से काम करता है, इस सब के बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा और ये बड़े काम की चीज़ है, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। मेरा नाम है भवी और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अगर आपके ई-रुपी से रिलेटेड कोई सवाल हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं और अगर आपका कोई फीडबैक है तो वो भी आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे दे सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं ई-रुपी है क्या। e-RUPI national payment corporation of India यानी NPCI के द्वारा प्रोवाइड किया गया एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है। NPCI वही एक तरीके से ऑर्गेनाइजेशन है जिसने यूपीआई बनाया है, तो यूपीआई का ही एक एक्सटेंशन है ये ई-रुपी प्लेटफॉर्म। और इस ई-रुपी प्लेटफॉर्म के माध्यम से सरकार या कंपनी यानी कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या सरकार एक वन टाइम वाउचर जनरेट कर सकती है क्यूआर कोड के फॉर्म में या एक एसएमएस में जो कोड आता है उसके फॉर्म में। अब बात कर लेते हैं कि ये काम कैसे करेगा और इसके फायदे क्या हैं। तो ये एक तरीके से प्रीपेड वाउचर है, जैसा मैंने आपको बताया, जिस तरीके से आप अपने प्रीपेड वाउचर में मोबाइल में नंबर डालते हैं और आपके मोबाइल जो है आपका जो बैलेंस है वो अपने आप अपडेट हो जाता है, उसी तरीके से अब सरकार या कंपनी अपने जो बेनिफिशरी या एम्प्लॉयज़ हैं, यानी कि अगर आप सरकारी किसी सुविधा का लाभ लेते हैं या आप किसी कंपनी के एम्प्लॉय है जो इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करना चाहती है, तो वो आपको एक डिजिटल वाउचर भेज सकते हैं, यानी कि सीधी रकम ना भेज करके आपको अगर मान के चलिए कोई सुविधा कंपनी देनी देना चाहती है या सरकार कोई सुविधा देना चाहती है, तो उसके लिए जो पेमेंट होगी वो डायरेक्ट आपके अकाउंट में ना भेज करके आपको एक वाउचर भेजा जा सकता है, जो कि एक एसएमएस वाउचर हो सकता है या क्यूआर कोड वाउचर हो सकता है। जैसे मैं आपको दिखा दूं, क्यूआर कोड इस तरीके से होगा, ये आपके पास आ जाएगा और इसको आपको कोई प्रिंट आउट वगैरह लेने की जरूरत नहीं होगी। ये एक सर्टेन अमाउंट का वन टाइम प्रीपेड वाउचर या एसएमएस में जो कोड होगा वो होगा। तो ये काम किस तरीके से करेगा वो भी मैं आपको बता देता हूं। ये जो वाउचर या क्यूआर कोड आपको सर्विस प्रोवाइडर को जाकर के दिखाना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं लाइव अभी बहुत सारे बैंक्स ने डिजिटल प्लेटफॉर्म शुरू कर दिया है और कई सारे हॉस्पिटल्स में भी ये, जैसे कि ये पूरी लिस्ट है NPCI की वेबसाइट पे, इसका मैं लिंक डाल दूंगा, ये भी जो है ई-रुपी को एक्सेप्ट करेंगे। तो होगा क्या कि मान के चलिए आपको सरकार ने या आपके एम्प्लॉयर ने, आपकी कंपनी ने एक वाउचर आपके पास भेजा, आपको वो वाउचर जाकर या वो एसएमएस कोड जाकर के सर्विस जब आप लेंगे, जैसे मान के चलिए किसी हॉस्पिटल में या फिर कोई आप सरकारी सुविधा का लाभ ले रहे हैं, वहां पे वो आपको वाउचर बताना है या क्यूआर कोड अपना दिखाना है और ऑटोमेटिकली सरकार की तरफ से उस सर्विस प्रोवाइडर को वो पैसा जो भी है वो ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब इसका बेनिफिट क्या है, इसका बेनिफिट भी मैं बता देता हूं। हालांकि सरकार ने अपनी तरफ से इसके बेनिफिट को यहां पर भी एक तरीके से इस वेबसाइट पर मैं आपको लिंक ज़रूर शेयर करूंगा, आप ज़रूर जाकर के देखिएगा। इसका बेनिफिट ये है कि आपको कोई प्रिंट आउट वगैरह वाउचर का लेकर के नहीं जाना है, यानी कि ऐसा नहीं है कि आपके पास क्यूआर कोड है तो उसको आपको प्रिंट लेके जाना है, वो अपने फ़ोन में रख सकते हैं। आपको एसएमएस के, अगर आप एसएमएस के थ्रू रिडम्पशन करा रहे हैं, यानी कि एसएमएस कोड आपको लेकर जा रहे हैं, तो आपको कोई इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है, आपके पास कोई बैंक अकाउंट होना ज़रूरी नहीं है, पूरी तरीके से सेफ है, क्योंकि इसमें कोई भी आपकी जानकारी सरकार या जो है आपकी कंपनी वो किसी के साथ शेयर नहीं करेगी। यानी कि आपके पास जो कोड आएगा उस कोड के थ्रू आप जा करके अपना जो भी अमाउंट है वो रिडीम करा सकते हैं। आपको कोई इसमें इंटरनेट बैंक नहीं चाहिए, कोई बैंक की ऐप नहीं चाहिए, कोई बैंक अकाउंट नहीं चाहिए। और जैसा कि आप देख सकते हैं ये सभी बैंक ई-रुपी प्लेटफॉर्म इन्होंने प्रोवाइड कराना शुरू कर दिया है। ये सारे मेजर बैंक जो इंडिया के हैं, और जैसा कि मैंने पहले बताया था कि ये लिस्ट ऑफ हॉस्पिटल है जो ई-रुपी प्लेटफॉर्म को एक्सेप्ट करेगी। तो यानी कि अब क्या है, अगर आप कोई भी, हो सकता है आने वाले समय में आपकी कंपनी, जैसे आप देख सकते हैं बेनिफिट ऑफ कॉर्पोरेट्स, तो यहाँ पर कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ के लिए ई-रुपी एक तरीके से डिजिटल टोकन जनरेट कर सकती है। और जैसा कि मैंने बताया कि अभी इसकी शुरुआत जो हुई है डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस और जो है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी और ministry of health and family welfare ने की है, और आगे चल करके और भी डिपार्टमेंट इससे जुड़ सकते हैं और भी जो है कंपनी इससे जुड़ सकती हैं। तो इस तरीके से ये प्लेटफॉर्म काम करेगा। दूसरी बात, ये अभी एंड यूज़र के लिए, यानी मेरे आपके लिए, जिस तरीके से हम अभी डे टू डे यूपीआई अपना क्रिएट करके और एक तरीके से यूपीआई पे मनी ट्रांसफ़र करते हैं, उस तरीके से पीयर टू पीयर ट्रांसफ़र नहीं है। यानी कि ऐसा नहीं होगा कि आपका क्यूआर कोड आप किसी दूसरे को दे देंगे और वो उसके अकाउंट में पैसे चले जाएंगे। ये सर्विस के लिए है। अभी भी ऐसी बहुत सारी सर्विसेज यानी कि फॉरेन कंपनीज की या प्राइवेट प्लेयर्स की हैं जहां पर वो क्यूआर कोड या गिफ्ट गिफ्ट का अपना टोकन नंबर देते हैं जिसको आप रिडीम करा सकते हैं। अलग अलग वेबसाइट्स पर ये सब चलता है। बट ये सरकार की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से एक प्लेटफॉर्म लाया जा रहा है और अभी इस प्लेटफॉर्म को डायरेक्ट आप एक, जैसा मैंने बताया कि पीयर टू पीयर यूज़ नहीं कर पाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।